Hi everyone, welcome back to my channel. तो मैंने जैसे कहा था मैं आज से प्रैक्टिस मॉक के टेस्ट देना स्टार्ट कर दूंगी और मैंने बोला भी था कि मैं प्रैक्टिस मॉक का मॉक नंबर फोर दूंगी दो हज़ार बाईस का। तो मैं आपको बता देती हूँ मेरा स्कोर कितना है। तो मेरा स्कोर इसमें फोर्टीज़ में है, forty eight point seven five, rank है फोर सिक्सटी नाइन, परसेंटाइल है एट्टी सेवन और एक्यूरेसी है एट्टी परसेंट। तो एक्यूरेसी मेरी ज़्यादातर इंग्लिश की वजह से ही ख़राब होती है। अब मैं आपको बताती हूँ मैंने इंग्लिश में कितने अटैम्प्ट किए थे। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे मैंने इंग्लिश में अटैम्प्ट किए ट्वेंटी, इसमें से मेरे एट रॉन्ग हो गए और ट्वेल्व करेक्ट है। तो कितने मार्क्स आए होंगे मेरे, टेन आए होंगे। फिर उसके बाद बात करते हैं क्वांट सेक्शन की। क्वांट में मैंने किए ट्वेंटी फाइव, एक इनकरेक्ट है, इसमें मेरा एक मिसिंग सीरीज इनकरेक्ट हो गया था। और रीजनिंग की बात करते हैं तो रीजनिंग में मैंने किए ट्वेंटी, इसमें मेरे दो सिलॉक्स गलत हो गए, एक मेरा इनइक्वालिटी वाला रॉन्ग हुआ और एक मेरा नॉर्मल सा ब्लड रिलेशन वाला। तो मैंने किया था अटेम्प्ट सिक्सटी फाइव, इसमें से मेरे थर्टीन रॉन्ग है, फिफ्टी टू करेक्ट थे और फिर वो डिडक्ट होकर मार्क्स आ गए फोर्टी एट पॉइंट सेवन फाइव। तो मैंने आपको बता दी परसेंटाइल एट्टी सेवन है। और इंग्लिश का एक बार सेक्शन स्कोर भी देख लो। इंग्लिश में टेन मार्क्स आए, रीजनिंग में नहीं क्वांट में twenty three point seven five और रीजनिंग में फिफ्टीन। अब बात कर लेते हैं इसके लेवल की। तो पीएम की जो इंग्लिश है इसमें जो वर्ड्स हैं, तो जैसे कि मैंने कहा ना, मैं हमेशा जो डिफिकल्ट वोकेबलरी होती है उसमें मैं कहती हूँ इन लोगों को लगता है कि एग्जाम स्टूडेंट्स नहीं, एग्जाम शशि थरूर सर दे रहे हैं, तो ये ऐसे इंग्लिश बना रहे हैं। तो मुझे तो नहीं लगता इतना टफ प्री में आने वाला है इंग्लिश स्पेशली, ठीक है। और इसका जो वो था पैसेज, वो तो मुझसे सॉल्व हुआ ही नहीं, क्योंकि पैसेज मैं ये नहीं कहूँगी पैसेज बहुत ज़्यादा टफ था, पैसेज आप कह सकते हो बहुत लेंदी था और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था। एक तो जब टाइम की इतनी शॉर्टेज होती है तो फिर ऐसे में हम चीज़ें जो अगर कंफ्यूजिंग भी होती हैं, जो मॉडरेट लेवल की भी होती है, तो वो भी डिफिकल्ट लगने लग जाती है। तो इंग्लिश का लेवल ऐसा है इसका। अगर मैं इंग्लिश की लेवल की बात करूँ तो गाइडली का लेवल इंग्लिश का बहुत सही था, स्मार्ट कीड़ा का लेवल भी मुझे बहुत सही लगा, टेक्स्ट बुक की इंग्लिश भी ठीक ही थी, बट पीएम की जो इंग्लिश होती है इसमें पीएम की इंग्लिश सबसे हार्ड लगती है मुझे। ऑलिव बोर्ड की भी इवन मेरी ठीक गई थी, तो दस स्कोर तो मेरा किसी में भी नहीं आया इंग्लिश में। और जैसे मैंने बताया ये कौन सा सेक्शन है, क्वांट सेक्शन है, तो क्वांट इसकी सही थी। मतलब मैं जब क्वांट करी थी ना तो इसका क्वांट वाला सेक्शन ऐसे लग रहा था जैसे IBPS क्लर्क प्री वाले क्वांट दे रहा हो यू, स्पेशली इस मॉक नंबर फोर का। बाकियों में टफ थी लेकिन इसमें थोड़ी सी ठीक थी। रीजनिंग की बात कर लेते हैं तो रीजनिंग में एक वो सर्कल वाली पजल थी, आपको दिख भी रहा होगा अगर मैं दिखाऊं तो, नहीं दिख रहा, अंधेरा है। तो आ, मैंने चार केसेस लिए लेकिन वो हुई नहीं, फिर मैंने सीधे उस पर मूव ऑन कर गई, ये जो कोडिंग वाला क्वेश्चन होता है। तो फिर इंग्लिश में मेरे रीजनिंग में मेरे बहुत ही कम अटेम्प्ट हुए हैं।
तो इस वजह से मेरा जो स्कोर है ये हुआ है सिर्फ 48.75। अब मैं डेली पीएम के ही मॉक दूंगी और अभी मैं अड्डा का भी मॉक दूंगी और अड्डा में जो मेरा स्कोर आएगा ना वो मैं कम्युनिटी जो होता है उसमें शेयर कर दूंगी, उसका अलग से वीडियो नहीं बनाऊंगी, वहीं पे अपना स्कोर कर दूंगी। अड्डा का मॉक मैं अभी रात को दूंगी, फिर मैं डेफिनेटली उसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, मैंने आपको बोला था। बट पीएम का भी मुझे बहुत सारों ने बोला था तो मुझे पीएम का देना ही था और आज से मैं पीएम के ही दूंगी और एक दिन में दो मॉक तो मैं देती ही हूँ प्री के, और साथ में क्विजेस भी देती हूँ अड्डा से। तो अगर आप लोग अड्डा की क्विजेस देते हो, सॉरी, अगर आप लोग अड्डा की क्विजेस देते हो तो उसमें एक क्विज थी इंग्लिश क्विज फॉर एफसीआई, तो वो वाली क्विज देना, उसमें जो क्लोज टेस्ट है वो आप लोग डेफिनेटली अटेम्प्ट करना और मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। दस है उसमें, दस क्वेश्चन है क्लोज टेस्ट के, तो टेन आउट ऑफ आप लोगों के कितने मार्क्स आए हैं, क्योंकि उसकी जो क्लोज टेस्ट है ना वो बहुत ही कंफ्यूजिंग है, टफ नहीं बोलूंगी, उसमें वर्ड्स बहुत कंफ्यूजिंग है, आपको लगेगा ये भी आ सकता है ये भी आ सकता है, तो उसे देना। क्योंकि मैंने टेलीग्राम चैनल पर जिस ग्रुप में काफ़ी सारे लोग जुड़े हुए हैं तो मैंने वहां पर भी वो शेयर किया था और स्टूडेंट्स ने वो दिया था, तो मैं देख रही थी किसके सबसे ज़्यादा आते हैं। तो जब मैंने दिया तो मेरे खुद भी रॉन्ग थे, मेरे सेवन सही थे और तीन इनकरेक्ट थे। तो मैं देख रही थी किस लेवल है कैसा है, तो सभी यही कह रहे थे कि इसका क्लोज टेस्ट काफ़ी मतलब कंफ्यूजिंग है, तो आप लोग उसे देना ज़रूर। क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस आप लोगों को करनी चाहिए, इंग्लिश की क्लोज टेस्ट हो गया, फिलर्स हो गए, पैराजम्बल्स हो गए, इसकी प्रैक्टिस करते रहा करो, इंग्लिश तभी इंप्रूव होती है। अब देखो मेरी इंग्लिश मेंस में मैं अच्छे मार्क्स लेकर आई इंग्लिश में ट्वेंटी फाइव अबव, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो प्री में मेरे दस स्कोर आया है प्रैक्टिस मौके इसमें। अब इसका मतलब ये थोड़ी ना मैं डीमोटिवेट हो जाऊँ, मेरे अच्छे नहीं आ रहे मार्क्स, अच्छे नहीं आ रहे, क्योंकि लेवल ही ऐसा है, इसे तो कोई भी नहीं कर पाएगा, इसके लिए तो बहुत जीनियस चाहिए होते हैं जिसकी वोकैबुलरी एकदम माइंड ब्लोइंग हो। तो इतनी वोकैब तो I don't think so किसी को याद रहती होगी, बट आप लोग देना इस मौका और फिर बताना अपना स्कोर।